नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pulkit mohan singla. स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज हम इस विषय में बात करेंगे कि बुरी आत्माएं mukti कब मांगती हैं। दोस्तों पारलौकिक दुनिया में अच्छी आत्माएं हैं तो बुरी आत्माएं भी हैं, और बुरी आत्माओं का स्तर बहुत ही ज़्यादा है। जिस तरीके से हमारी इस दुनिया में कलयुग में बुराई भरी पड़ी है, बुरे लोग भरे पड़े हैं और अच्छे लोग बहुत कम हैं, ढूंढने से भी मुश्किल से मिलते हैं। इसी तरीके से पारलौकिक दुनिया भी अंधकार से भरी हुई है, बुराई से भरी हुई है। मैक्सिमम आत्माएं जो pret योनि में होती हैं वो बुरे कर्मों के कारण ही होती हैं। जो अच्छी आत्माएं भी किसी न किसी गलती से अगर pret योनि में फंस जाती हैं तो भी वो उस बुराई तले छुपी हुई होती हैं, वो दिखाई नहीं देती, वो बहुत कम होती हैं। इस वजह से पारलौकिक दुनिया सबसे बुरी मानी जाती है। भूत pret की जो इमेज है वो शुरू से ही बुरी क्यों है? क्यों हम जब भी इनका नाम आता है तो हम डरते हैं, भयभीत होते हैं या इनको एक नेगेटिव सेंस में ही देखते हैं? क्योंकि मैक्सिमम तौर पे इन्होंने कभी किसी का भला नहीं किया। ये खुद के कर्मों द्वारा pret योनि में तड़प रहे होते हैं और दूसरों को भी परेशान कर रहे होते हैं। अब सही में मायने में बात क्या होती है कि जो पूरी सृष्टि है, कायनात है, वो कर्मों के हिसाब से चलती है। हमारी आत्माओं को जो इस भौतिक रूप में, इस भौतिक दुनिया में ईश्वर ने उतारा है, तो उसमें कर्म बंधन और प्रारब्ध का जो खेल रचा है उससे परे हम नहीं जा सकते। स्वयं ईश्वर भी जब मानव रूप में इस धरती पे आए तो वो भी कर्म फल के दायरे में आए, माया के दायरे में आए। हालांकि माया उनको नहीं व्याप सकती, पर फिर भी जब उन्होंने अपनी लीला रची, उन्होंने ये चीज़ चितार्थ की कि कर्म फल से और प्रारब्ध से मैं भी दूर नहीं हूँ, अगर मैं एक मानव रूप में धरती पे आता हूँ तो। आत्मा चाहे कोई भी है, अगर वो कर्म फल के न्याय से, उसके प्रारब्ध से वो pret योनि में पड़ी है, उसका pret योनि में लंबे समय तक सड़ना लिखा है, तो उसे मुक्त कोई नहीं करा सकता। जहाँ बुरी आत्माओं की बात होती है, मैक्सिमम आत्माओं का लंबा स्तर pret योनि में लिखा होता है। ये mukti नहीं पा सकती क्योंकि इनके कर्म बुरे होते हैं, और ये mukti पाना भी नहीं चाहती क्योंकि इनके अंदर की गंदगी इतनी ज़्यादा होती है कि इन्हें उसी योनि में भी मज़ा आने लगता है। कोई भी जानवर होगा, किसी भी योनि में होगा, वो उसी योनि से प्यार करने लगेगा। उसकी आत्मा जिस शरीर में होगी उसी शरीर से, उसी परिस्थितियों से, चाहे वो कितनी ही विकट हो, वो उससे कहीं ना कहीं कोई ना कोई सुखद अनुभव ऐसा होगा जो उसको इस बात के लिए प्रेरित करेगा कि नहीं, ये योनि ठीक है। बात करते हैं भूत प्रेतों की। इनकी योनि में शरीर नहीं होता। हम सब आत्माएं हैं, जब हमारा शरीर नष्ट हो जाएगा तो हम भी पारलौकिक दुनिया में pret योनि के वासी ही कहलाएंगे, अगर हमारी mukti नहीं हुई या अगला जन्म नहीं हुआ। तो इस योनि में शरीर ना हो के भी जो गंदी अतृप्त आत्माएं होती हैं, नेगेटिव आत्माएं होती हैं, डिमोनिक आत्माएं होती हैं, ये दूसरों के शरीर पर कब्जा करके मज़े लेना शुरू कर देती हैं, उनके शरीर का इस्तेमाल करना शुरू कर देती हैं। यूँ कह लीजिए एक रास्ता निकाल लेती हैं उस योनि में भी अपनी अनुभूतियों को पूरा करने का, अपनी डिज़ायर्स को पूरा करने का, और उस योनि में भी ये किसी न किसी तरीके से अपने लिए सुखद अनुभव क्रिएट कर लेती हैं। हालांकि व्याकुल रहती हैं भोजन के लिए, पानी के लिए, सुगंध के लिए, प्यास के लिए, संभोग के लिए, शरीर के लिए, घर के लिए, परिवार के लिए, पर इनके अंदर की गंदगी, इनकी गंदी जो पूरी इनकी ऑरा होती है, जिस तरीके के गंदे कर्म करके आत्माएं आई होती हैं, ये mukti नहीं चाहती। ये उस योनि में भी सुख के साधन ढूंढ लेती हैं। किसी निर्दोष को सता रहे हैं, किसी के शरीर पर आके उसको सता रहे हैं, तो अगर एक मिनट के लिए इलाज हुआ, वहाँ से हट गए तो किसी और के शरीर पर पड़ गए जाके, या कहीं और चले गए। तो ये इन्हें मज़ा आ रहा होता है इस योनि में। इन्हें mukti की कामना ये जब ही करती है जब इन्हें कष्ट मिल रहा हो, जब इन्हें pret योनि काटना ही भारी हो जाए। वो तभी होता है जब कोई इनको सज़ा दे रहा हो, चाहे ये किसी के शरीर पे आई, किसी तांत्रिक ने इनको बांध के कहीं गाड़ दिया ज़मीन में, या इनको मंत्रों से बांध के कहीं पे बिठा दिया, या ये कहीं पे फंस गई, या इनको dhuni से जला दिया, या इनको वैसे कोई जो है परेशानी हुई किसी की पूजा पाठ से, या कोई बार बार इन्हें टॉर्चर कर रहा है, चाहे दैविक शक्तियाँ कर रही हैं, चाहे कोई भी चीज़, जब तक ये परेशान नहीं होएंगी, जितनी भी गंदी आत्माएं होती हैं, जब तक इनका pret योनि का जो समय है, जो सफ़र है, वो नेगेटिव नहीं होगा, इनके लिए बुरा नहीं होगा, ये mukti नहीं मांगेंगी। आपने देखा होगा बहुत से ऐसे केसेस में मैं जो करे जहाँ पे कोई pret aatma बैठी किसी के शरीर में, खूब हंस रही है, मौज ले रही है, सता रही है, जब रेगुलर बेसिस पे वहाँ उनके उतारे हुए, dhuni हुई, बार बार नारियल के उतारे हुए, तो वही aatma बोलने लगी मेरी mukti करा दो, मुझे निकलना है, मुझे यहाँ से जाना है, मेरे को जाने दो। और बहुत से मेरे केसेस ऐसे सामने आए जहाँ जब नारियल के उतारों में हमने बांध बांध के उन स्पिरिट्स को जलाया तो उसकी हालत इतनी ख़राब हो गई कि उसको शरीर छोड़ के भागना पड़ा देर सवेर। उसने कहा कि यहाँ रहने का कोई फ़ायदा नहीं है, अब तो मैं जा रही हूँ या जा रहा हूँ। ये स्थिति कब आई? ये स्थिति जब आई जब हमने रेगुलरली ऐसी बुरी आत्माओं को टॉर्चर किया dhuni से और नारियल के उतारों से। उससे पहले वही aatma चौड़ी होकर मौज से रह रही थी, परेशान कर रही थी, पितरों का भोग खा जाती थी, पूजा पाठ नहीं लगने देती थी, घर में कलेश कराती थी, बीमार करती थी रोगी को, हाथ से करा देती थी, हर तरीके से अलगाव की स्थिति करा देती थी। जब तक उन्हें टॉर्चर नहीं मिला, जब तक उन्हें बदले में नहीं मिला जवाब, तब तक उन्हें कोई परवाह नहीं थी, मौत से वो रह रही थी, उनके अंदर mukti की कोई कामना नहीं थी। जब उन्हें dhuni से टॉर्चर मिलने लगा, जब उन्हें नारियल के उतारों से उनका अग्नि तत्व घटने लगा, उनकी पावर्स घटने लगी, उनको परेशानी होने लगी, तब उन्होंने ये चीज़ का राग अलापना शुरू किया कि हमें mukti दे दो, हमें तो यहाँ नहीं रहना, और उनको भगाया। बहुत से ऐसे केसेस हैं जहाँ पे dhuni और नारियल के उतारों से, kawach से प्रोटेक्शन दी और नारियल के उतारे बार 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 करवा के pret आत्माओं को मैंने भगवाया। तो इस चीज़ से मैंने यही चीज़ सीखी कि जो गंदा आदमी होता है, अगर हम इस कलयुग में भी देखें भौतिक दुनिया में, कोई गंदा आदमी होगा, गंदे आचरण का है, गंदे विचार का है, आप कितना ही प्रयास कर लो उसको सुधारने का, कितना ही उससे प्यार से डील कर लो, वो नहीं सुधरेगा। उसके अंदर गंदगी भरी रहेगी, वो आपके प्रति नेगेटिव ही सोचेगा, वो आपका बुरा करता रहेगा। आप कितना ही उसका अच्छा करो, वो आपका बुरा करता ही रहेगा, उसके अंदर सुधार नहीं आएगा। जब तक उसको मारना पड़े, जब तक उसके साथ बुरा ना हो जाए, जब तक कुदरत उसके साथ बुरा ना कर दे, जब तक कुदरत उसको दंड ना दे दे, जब तक उसके साथ कोई हादसा ना हो जाए, उसका कोई लॉस ना हो जाए, चाहे उसकी फैमिली मेम्बर का या उसका, जब तक उसको कोई कष्ट ना हो, वो दूसरे के को जो कष्ट दे रहा है उसको नहीं समझेगा। वो जब तक आप खुद नहीं भुगतते तब तक आपको दूसरे की वो परेशानी दिखाई नहीं देती। आप जो दूसरे के साथ कर रहे हो वो आपको क्राइम नहीं लगता जब तक आपके साथ वैसा कोई ना कर दे। तो यही इन गंदे लोगों का इस कलयुग में हाल है। वो भी गंदी आत्माएं हैं, शरीरधारी हैं बस। और यही जब शरीर नष्ट हो जाने के बाद ऐसी आत्माएं pret योनि में होती हैं तो भी उनके अंदर ये रियलाइजेशन नहीं होती कि हम अपने कर्मों के कारण pret योनि में आए हैं, पर तब भी बुरा करती रहती हैं। फिर उनके साथ जब और बुरा हो जाता है, कहीं बांध के बिठा दी जाती है, कहीं ज़बरदस्ती काम लिया जाता है उनसे किसी तांत्रिक द्वारा, या कहीं पे वैसे उनकी शक्ति ख़त्म कर दी जाती है, या उन्हें मार लगाई जाती है, चाहे किसी भी तरीके से, तब जाके वो mukti मांगती हैं कि अब तो हमें इस योनि से आज़ाद करो, हमें यहाँ से आज़ाद करो। क्योंकि वही वाली बात है, भिन्न भय होए ना प्रीत, ये वो गंदी शैतानी ऊर्जाएं होती हैं जो समझाने से, प्यार से नहीं मानती। इनका वो जो कहावत है, लातों के भूत बातों से नहीं मानते, वही इनका हाल होता है। तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ताकि आपको पारलौकिक और आध्यात्मिक दुनिया का ज्ञान मिलता रहे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स में बताइए अपने सुझाव। अगर आप किसी भी negativity या bhoot pret ब्यादा से परेशान हैं, ब्लैक मैजिक से परेशान हैं, तो आप मेरी dhuni ज़रूर मंगाइए। सुपर स्पेशल एक्स्ट्रा या सुपर प्लैटिनम घर में जलानी शुरू कीजिए, दुकान पे, फैक्ट्री पे जलानी शुरू कीजिए, क्लिनिक पे जलानी शुरू कीजिए। हर तरीके के काम बनेंगे, टोने टोटकों का नाश हो जाएगा, नज़र दोष हाय bhoot pret ब्यादा दूर हो जाएगी। अगर बहुत ज़्यादा आपको अपने ऊपर संकट लगता है तो मेरे क्रिया वाले नारियल मंगवा के उनसे उतारा कीजिए और नारियल को हवन कुंड में जला दीजिए। जो मैं नारियल आपको दूंगा ये अभी मंत्रित होंगे और ये हर तरीके की हैवी ऊर्जा को आपके ऊपर से निकालेंगे और उस ऊर्जा को दंड भी देंगे। आप मेरे द्वारा भी मंत्रित kawach या locket भी धारण कर सकते हैं अपनी रक्षा के लिए। ये हमेशा आपका बचाव करेगा। यहाँ तक कि लोगों ने ऐसे ऐसे एक्सपीरियंसेस बताए हैं कि जब उन्होंने kawach पहना तो नेगेटिव फोर्सेस ने उनको ये कहा सपने में कि इस kawach को उतार दो, उसको तोड़ने का प्रयास किया, उसको उतरवाने का प्रयास किया, पर उन्होंने नहीं उतारा। यहाँ तक कि लोगों ने ये भी अनुभव बताए हैं कि जब आपका locket हमने उतार दिया, kawach उतार दिया, तो एकदम से हम पे अटैक हुआ उन नेगेटिव फोर्सेस का, जो हम पे पहले अटैक नहीं कर पा रही थी kawach और locket के होने की वजह से। तो ये हमेशा काम करता है, ये हमेशा आपका साथ देगा। आपको बस इसको किसी से शेयर नहीं करना, खुद पहने रखना है और ये आपका बचाव करता रहेगा ज़िंदगी भर।
आपको सिंपली मोबाइल नंबर 8130331007 पे whatsapp मैसेज या Call करना होगा। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं हूं आपका दोस्त pulkit mohan singla.